देश आजादी की छियतरवी वर्सगांट भले ही मना रहा हो लेकिन अमेठी में देश की आजादी में अपनी भोमी का निभाने वाले कई ऐसे परिवार हैं जिन्होंने देश की सहादत के लिए अपनी प्राणों की आहुती दी और देश को गुलामी की जंजीरों से आजाद कराया था अमेठी जिले में मुसाफिर खाना छेतर में एक एच्छे सुतंतता संग्राम से नानी गुरु प्रसाद सिंग हैं जिन्होंने अपने प्राणों की आहुती दे कर देश को गुलामी की जंजीरों से आजाद कराया था आजादी की लड़ाई में गांधी जी के भा इन्होंने कई बलिदान दिये चार दिसंबर 1920 को जन्मे गुरु प्रसाद ने अलपायों में ही गांधी जी की भासर से प्रेरित होकर अपने घर परिवार को छोड़ दिया और देश की लड़ाई में अपना योगदान देने के लिए घर जे निकल पड़े उन्होंने अपन इन्होंने अन्तिमसान ली जिसके बाद राजा के सम्मान के साथ उनका अन्तिमसान सकार किया गया आच भी उनके परिवार के लोगों के साथ आसपास के लोग गुरु प्रसाद संगी बीरगात हाएं सुनाते हैं अमिठी जिले के भाले सुल्तानियों का छेतर कहा जाने वाला मुसाफिर खाना के रिछवरार रतनपुर में जन्म गुरुपरसाद का जन्म 4 दिसंबर 1920 को हुआ ग्यारा वर्स की आलपावी में उन्होंने गांधी जी का भासन सुना जिसके बाद उनके मन में करांती की अलग जब उठी और अपने घरवालों को बीना बताये उन्होंने आजादी के लड़ाई में योगदान किया अंग्रेजी हुकूमत से लड़ते लड़ते उन्हें पकड़ लिया गया जिसके बाद उन्हें दो साल तक सुल्तानपुर जेल में बन किया गया यहां के बाद उन्हें नएनी जेल में बन किया गया लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और बेश की आजादी के लिए करांती की ज्वाला लगातारवे जलाते रहे इन्होंने देश में आजादी के साथ साथ धोमिदरी आंदूलन में भी अपना योगदान किया इसके साथ ही 1952 से 1912 तक इन्होंने प्रत्थम विधाय के तौर पर अपना प्रतिजित किया आईए उनके परिवार के सुतंतता संग्राम से नानी से जानते हैं पूरी कहानी अपन सही जब तक उनको जो है देश की आजादी के लिए उनके ललग सी और वो बीस वर्ष की अवस्था में मुसाइर खाना पढ़ने के लिए गए तो गांधी जी के विचारों को सुन करके इस आंदोलन में कूदे उसके बाद उनको पकड़ा गया सुल्तानपुर जेल मे उनको एक साल तक यात्माएं दी गई उसके बाद भी वो नहीं तूटे उनको नेनी जेल भेजा गया नेनी जेल में भी लगभग एक साल तक उनको कैद किया गया और उस कैद में अनेक प्रकार की यात्माएं अंग्रेज देते रहे उसके बाद भी उनके अंदर वो जनून जो देश को आजाद करने का था करंदकारी का जो जुनून था वो हमेशा जागरित रहा और देश आजाद होने तक वो हमेशा आजाद देश इसके लिए संगर्स करते हैं जो परफ्थम संगराम में सहीद हुए थे उसका संभी बना हुआ है बाबा जी थे ये देश के आजादे के लिए इतने मतवाले हो गए थे कि अपने घर परवार को छोड़ करके यातनाएं सहिते रहे एक बार इनको इस चेतर के जो यसो थे उनको पकड़ा करंदकारीयों के स अत्सी के सफ में और यह कहा कि इनके पिता जीसे का माफी मांग ले और में यह छोड़ दूँ के साथ में लेकिन इस जिले के जिलाजगारी महुद्ध से मांग भी कर चुके हैं कि पेड़ाई पड़ परिवार को कुछ भधाय दिलाई जाए जो और परदेशों में और जिलों में मिल भी रही है लेकिन मेठी का प्रसासन पूरे देश में एक साथ नवगस्त को पूरे स्वतनता संग्रामश्यानी की परिवार उन मुर्थियों को नमन करते हुए पूरे जिले में घूमदा है लेकिन बड़े दुर भाग दुख की बात है कि मिठी जिले के मुख्या लेगा है लेकिन में एक विस सही दो संदा संग् झाल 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 झाल